बारत एक ऐसा देश है जहां कई रीती रिवाज बिद्वान हैं जिसमें से कई तो ऐसे विचित्र हैं जिनको सुनकर अचमभा होता है ऐसी ही एक रीती है जो मध्ध परदेश के गाउं में खोली के दिन की जाती है पूरे भारत में जहां होली पर रंगों का त्योहार मनाया जाता है वहीं इस गाउं में प्यार का त्योहार मनाया जाता है होली के दिन यहां प्यार का इजहार कर अपने मन पसंद हमसफर की तलाश को पूरा किया जाता है तो आईए जानते हैं इस गाउं की पूरी जानकारी के बारे में हम आपको बता देते हैं कि मद्धपरदेश के इस गाउं में प्रेम का इजहार करने का अनौखा तरीका है जहां युवा अपने मन पसंद हमसफर की तलाश करते हैं वे उन्हें पान खिला कर प्रेम का इजहार करते हैं और लड़कियों को लेकर भाग जाते हैं आपको बता दें कि निमाड में फेमस भागोरिया मेला शुरू हो गया है यह भील और भिलाला आदिवासियों की प्रेम और शादी से जुड़ी परमपरिक मेला है बताया जा रहा है कि ये मेला खोली के मौके पर भगोरिया पर्व मनाया जाता है ये होली से एक हफते पहले शुरू होता है होली से पहले शुरू होकर मेला खोली के दिन ही समाप्त हो जाता है आदिवासी साल भर इस मेले का इंतजार करते हैं आपको बता दें किस मेले में ढोल मांदल की थाप पर सज धज कर युबा आते हैं आदिवासी युवतियां भी रंग बरंगे कपड़ों में सज कर पहुंचती हैं युबा अपने मन पसंद हम सफर की तलाश करते हैं तलाश पूरी होने पर वे लड़की को पान खिलाते हैं फिर लड़का और लड़की मेले से भाग जाते हैं खास बात तो यह है कि भागने की वजह से ही इसे भागोरिया पर्व कहा जाता है इसके कुछ दिनों बाद आदिवासी समाज उन्हें पति पतनी का दरजा दे देता है पताया जा रहा है कि मेले में युबकों की अलग अलग तोलियां सुवैसे ही बासुरी ढोल मांदल बजाते गूमते हैं आदिवासी लड़कियां हातों में टैटू बनवाती हैं हलाकि वक्त के साथ मेले का रंग बदल गया है मेले में गुजरात और राजिस्थान के ग्रामीड भी पहुँचते हैं हाफते भर काफी भीड भी रहती है नेक्स्ट नाइन स्प्रेच्छल की रपाट